हे गाइस दिस इस जो दो मूवी बोई के फोक करतव्य वेलकम टो अर चैनल और दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम 90's के पॉपुलर एक्टर अविनाश वधावन जी के केरियर को इनलाइस करेंगे और उनकी फिर्मों के बॉक्स ओफिस कलिक्सन और अधर आस्पेक्ट के बारे में डेटेल में जानेंगे और आज का हमारा इस वीडियो हम हमारे वीवर्स मुहम्मद निजाम जी अमिद गुपता जी और साहिल राज जी को डेडिकेट करते हैं दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक और सेयर जरूर कीजेगा और चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बाल आइकन को प्रेस करते हुए आल पर क्लिक कर दीजिएगा दोस्तों अविनास वधावन जी का असली नाम राकेस वधावन है अविनास जी 90's के उन अभिनेताओं में सामिल हैं जो पॉपुलर और गुड लु पर भी कई सीरियंस में काम करते हुए नजर आते हैं बत और अभिनेता बॉलिवुड में उनकी पहले फिर्म आई प्यार हो गया 1986 में रिलीज हुई थी और इस फिर्म को गिरीज मनुकांत जी ने डरिक किया था और इस फिर्म में उनके साथ रंजीत राज, अंजली सेन, अ अमरीश पूरी और कोमल मधुवाकर जी जैसे एक्टस नजर आये थे 65 लाग के बजट में बने इस फिर्म ने लगबग 40 लाग कर नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिर्म डिजास्टर साबित हुई इसके बाद उनकी अगले फिर्म आई इनसाब की पुकार जो 8 दिसंबर 1987 को रिलीज हुई और इस फिल्म को टाटी नेनी रामा राव जी ने डिरेक्ट किया था इस फिल्म में उनके साथ धर्मेंद्र, जितेंद्र, अनीता राज, भानु प्रिया, प्रेम चोपड़ा, कादर खान और अनुपम खेर जी जैसे एक्टस नजर आये थ अप्रेल 1991 को रिलीज हुई और इस फिल्म को सिप्ते हसन रिजवी जी ने डिरेक्ट किया था और इस फिल्म में उनके साथ सिखा स्वरू, बिंदू, अनु कपूर, सत्येन कपूर और देव कुमार जी जैसे एक्टस नजर आये थे पचास लाग के बजट में बन इस फिल्म ने टोटल 35 लाग का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म डिजास्टर साबित हुई इसके बाद उनकी अगले फिल्म आई आई मिलन की रात जो 26 अप्रेल 1991 को रिलीज हुई और इस फिल्म को के पपू जी ने डरिक किया था इस फिल्म में उनके साथ साहीन, परेश रावल, अलोगनात, अनुपम खेर और अरुना इरानी जी जैसे एक्टर्स नजर आये थे लगबग 40-50 लाग के बजट में बन इस फिल्म ने 70-80 लाग का नेट करेक्शन किया था और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म एवरेज साबित हुई इसके बाद आई मीरा का मोहन जो 7 फरवरी 1992 को रिलीज हुई और इस फिल्म को के रवी संकर जी ने डरिक किया था और इस फिल्म में उनके साथ अस्वनी भावे, दीपक सराप, असोक सराप, राकेश बेदी, प्राण, एके हंगल और अलोग नाजी जैसे एक्टर्स नजराय थे पचास लाग के बजट में बनिस फिल्म ने लगभग 90 लाग का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म एवरेज साबित हुई इसके बाद आई पुलिस और मुझरिम जो 24 जुलाई 1992 को रिलीज हुई और इस फिल्म को केसी बुकाडिया जी ने डेरिक किया था इस फिल्म में उनके साथ राज कुमार, विनोत खन्ना, मिनाक्षे से सादरी, नगमा, चरन राज और सदा सीव अमरा पुरकर जी जैसे एक्टर्स में जराय थे दो करोड के बजट में बनिस फिल्म ने टोटल 3 करोड 90 लाग का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स आफिस पर या फिल्म एवरिज साबित हुई इसके बाद आई जुनून जो 18 सितमबर 1992 को रिलीज हुई और इस फिल्म को महेज भट ने डेरिक किया था इस फिल्म में उनके साथ राहूल रॉय, पूजा भट, टॉम अल्टर, राकेस बेदी और आवतार गिल जी जैसे एक्टर्स में जराय थे लगबग 1 करोड 25 लाग के बजट में बनिस फिल्म ने टोटल 2 करोड का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर यह फिल्म हिट साबित हुई इसके बाद आई गीत जो 20 नॉमबर 1992 को रिलीज हुई और इस फिल्म को पार्थो गोस जी ने डेरिक किया था इस फिल्म में उनके साथ दिव्या भारती, लक्षमी कांथ बरेडे, अनिल धवन और सक्ती कपूर जैसे एक्टर्स में जराय थे 85 लाग के बजट में बनिस फिल्म ने लगबग 5 लाग का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर यह फिल्म फ्लॉप साबित हुई इसके बाद आई बलमा जो 1 जनवरी 1993 को रिलीज हुई और इस फिल्म को लॉरेंस डिसूजा जी ने डेरिक किया था इस फिल्म में उनके साथ आयसा जुलका, सहीद जाफरी, अंजना मुम्ताज और सम्मी जी जैसे एक्टर्स में जराय थे 65 लाग के बजट में बन इस फिल्म ने टोटल 55 लाग का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म फ्लॉप साबित हुई इसके बाद आई दिल की बाजी जो 7 मई 1993 को रिलीज हुई और इस फिल्म को अनियल गांगुली जी ने डिरेक्ट किया था इस फिल्म में उनके साथ अक्षे कुमार, आयसा जुलका, अनुपम खेर, राखी और फरहीन जी के साथ परेश रावल जी जैसे एक्टरस मजराय थे 2 करोड 25 लाग के बजट में बन इस फिल्म ने टोटल 85 लाग का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फ्लॉप साबित हुई इसके बाद आई घर आया मेरा परदेशी जो 4 जून 1993 को रिलेज हुई और इस फिल्म को रवेंद्र पीपट जी ने डेरेक्ट किया था इस फिल्म में उनके साथ वर्सा उस गाउंकर, भाग इसरी, गुलसन ग्रोवर और विकरम गोखले जी जैसे एक्टरस नजराय थे इस फिल्म को असोग गायक वाड जी ने डेरेक्ट किया था और इस फिल्म में उनके साथ सिधार्थ, सिल्पा सिरोटकर, परेश रावल और गुलसन ग्रोवर जी जैसे एक्टरस नजराय थे सतर लाग के बजट में बने इस फिल्म ने टोटल एक करोड ग्यारा लाग का नेट केलेक्शन किया और बॉक्स आफिस पर या फ्लॉप साबित हुई इसके बाद आई धनवान जो 10 दिसंबर 1993 को रिलेज हुई और इस फिल्म को के विश्वनाद जी ने डिरिक किया था इस फिल्म में उनके साथ अजय देवगन, मनीशा कोईराला, करिश्मा कपूर, दलिप ताहिल, अरुना इरानी और कादर खान जी जैसे एक्टर्स नजराय थे एक करोड़ साट लाग के बजट में बनिस फिल्म ने टोटल एक करोड़ 38 लाग का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म दिजास्टर साबित हुई इसके बाद आई महाशक्ती साली जो 15 अप्रेल 1994 को रिलीज हुई और इस फिल्म में उनके साथ धरमेंद्र, आईशा जुलका, अनुपम खेर, गुलसन ग्रोवर और सोनु वालिया जी जैसे एक्टर्स नजराय थे एक करोड़ तीस लाग के बजट में बने इस फिल्म ने टोटल एक करोड़ संतावल लाग का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म फ्लॉप साबित हुई इसके बाद आई आजा सनम जो 9 सितंबर 1994 को रिलीज हुई और इस फिल्म को के पपुजी ने डेरेक किया था इस फिल्म में उनके साथ चांदनी, सीबाहा, परेश रावल और अलोगनाजी जैसे एक्टर्स नजराय थे 40 लाग के बजट में बन इस फिल्म ने टोटल 13,25,000 का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म डिजास्टर साबित हुई इसके बाद आई फॉज जो 29 जुलाई 1994 को रिलीज हुई इस फिल्म को असोग गायकवार जी ने डेरेक किया था इस फिल्म में उनके साथ कमल सदाना, मधू, फरहीन, सुदेश बेरी और टीनू आनन जी जैसे एक्टरस नजराय थे 55 लाग के बजट में बन इस फिल्म ने टोटल 32,72,000 का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म डिजास्टर साबित हुई इसके बाद उनकी अगले फिल्म आई पापी गुडिया जो 16 फरवरी 1996 को रिलेज हुई और इस फिल्म को लॉरेंस डिसुजा जी ने डिरेक्ट किया था इस फिल्म में उनके साथ करिश्मा कपूर, टीनू आनन और मोहन जोसी जी जैसे एक्टरस नजराय थे 70 लाग के बजट में बन इस फिल्म ने टोटल 45 लाग 25 हजार का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म डिजास्टर साबित हुई इसके बाद उनकी अगले फिल्म आई सोहरत जो 28 जोन 1996 को रिलेज हुई और इस फिल्म को 37 राजन जी ने डरिक किया था इस फिल्म में उनके साथ मधू, वर्सा उस गाउंकर, सुदेश बेरी, अनुपम खेर और दलिप ताहिर जी जैसे एक्टरस नजराय थे 90 लाग के बजट में बन इस फिल्म ने 63 लाग 25 हजार का नेट केलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म डिजास्टर साबित हुई इसके बाद आई फूल बने पत्थर जो 25 अक्टूबर 1996 को रिलीज हुई और इस फिल्म को अमरीज संगल जी ने डरिक किया था इस फिल्म में उनके साथ इंद्राणी बनर जी, किरन कुमार, मोहन जोसी, मोहनीज बहल और कादर खान जी जैसे एक्टर्स नजराय थे 45 लाग के बजट में बन इस फिल्म ने टोटल 9 लाग का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म डिजास्टर साबित हुई इसके बाद उनकी अगले फिल्म आई चूप जो 14 फर्वरी 1997 को रिलेज हुई और इस फिल्म में उनके साथ जितेंद्र, सोमी अली, ओमपुरी, मोहन जोसी और दिनेस हिंगुजी जैसे एक्टर्स नजराय थे 33 लाग के बजट में बन इस फिल्म ने टोटल 29 लाग का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म डिजास्टर साबित हुई इसके बाद आई वाइफ है तो लाइफ है जो 11 फर्वरी 2005 को रिलेज हुई और इस फिल्म को मनेश स्रिवास्ताव और जैनेंद्र बक्षी जी ने डरेक किया था और इस फिल्म में उनके साथ भरत, सुरूती सर्मा, सुसान सिंग और रुपाली सूरी जी जैसे एक्टरस में जराये थे 75 लाग के बजट में बन इस फिल्म ने टोटल 2 लाग का नेट कलेक्शन किया और बॉक्स ओफिस पर या फिल्म डिजास्टर साबित हुई अगर आपने अविनास वधावन जी की फिल्में देखी है तो उन फिल्मों में से कौन से फिल्म आपको पसंद आई थी कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लेज इसे लाइक और सेर जरूर कीजिएगा और चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बाहल आइकन को प्रेस करते होए और पर क्लिक कर दीजेगा तब तक के लिए गुड़ बाई टेक क्यार